नमस्कार बच्चों, कैसे हैं जी आप सभी लोग? मुझे उम्मीद है कि आप लोग अच्छे होंगे। तो आज के इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं Practice Set 4.3, ठीक है। तो आपको बताना चाहूँगी कि Practice Set 4.3 का जो Question number 1 है ना, वो मैंने पिछले वीडियो में करवाया था, ठीक है। आप लोगों ने पिछला वीडियो तो देखा ही होगा, उसमें मैंने पूरा, अ, फॉर्मूला बताया था और जो कुछ भी बेसिक था ना, ये Practice Set से रिलेटेड सारी चीज़ें मैंने आपको वो वाले वीडियो में बताई थी, ठीक है। तो जिन्होंने भी पहला पार्ट वाला वीडियो नहीं देखा है, प्लीज़ आप उसको देखिएगा, उसके बाद से यहाँ पर आइएगा, ठीक है। प्लेलिस्ट में जाओगे ना तो वहाँ पे आपको सारे वीडियोस लाइन से अरेंज किए हुए मिल जाएँगे, ठीक है। तो चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, जिन्होंने भी पहला वीडियो नहीं देखा है जा करके देखो, उसके बाद से यहाँ पे आना, ओके। तो आपको जो भी मैंने फॉर्मूले दिए थे, क्या आप लोगों ने याद किए हैं? क्योंकि देखो फॉर्मूले अगर आपको याद रहेंगे तभी आप ये सारे क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाओगे, ठीक है। तो आप सभी लोगों ने याद तो किया ही होगा। चलिए अभी देखते हैं बच्चों Question number 2, ध्यान से पढ़िएगा इस क्वेश्चन को, बहुत ही सिंपल है। क्या दिया इसमें देखो, mister Amol purchase 50 shares of face value rupees 100। देखो बच्चों, एक मिस्टर अमोल है जिन्होंने कितने शेयर्स परचेज किए, 50। तो यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं बच्चों, जो भी इन्फॉर्मेशन दी गई है ना सबसे पहले उसको देखने का, अच्छे से समझने का, ठीक है। तो नंबर ऑफ शेयर्स कितना है स्टूडेंट, 50, तो यहाँ पे हम लिख देंगे 50, बराबर। अब देखो एक शेयर का बच्चों फेस वैल्यू कितना है, face value of each share, ठीक है, face value of one share कितना है बच्चों, देख करके बताइए। ये देखिए एटी रुपीज नहीं, 100 है, कितना है 100, ठीक है। फिर आगे क्या दिया है सुनिएगा, when the market value of the share was rupees eighty. सुनिएगा बड़े ध्यान से, एक बार फिर से आपको, अ, ये पढ़ करके मैं बताती हूँ, ये पूरा स्टेटमेंट एक बार पढ़ेंगे ना तो हमको समझेगा। क्या लिखा है, mister Amol purchase 50 shares of face value of rupees 100 when the market value of the share was rupees 80। यानी कि मिस्टर अमोल ने क्या किया, 50 शेयर्स खरीदा, लेकिन कब खरीदा सुनो, शेयर का फेस वैल्यू कितना 100, लेकिन जब ये शेयर का मार्केट वैल्यू एटी रुपीज था ना, देखो यहाँ पे लिखती हूँ market value of one share, ठीक है, जब मार्केट वैल्यू एक शेयर का अस्सी रुपये था तब इन्होंने क्या किया था बच्चों, पचास रुपये में, अ, पचास शेयर इन्होंने खरीदे थे। किसने खरीदे थे, मिस्टर अमोल ने खरीदे थे, ठीक है। तो हमें यहाँ पे क्या फाइंड आउट करना है, आगे देखिएगा, company had given 20% dividend, यानी जो कंपनी है ना उसने कितना डिविडेंड दिया, 20% का। डिविडेंड क्या होता है बच्चों, आप लोग को बताया था ना मैंने, याद कीजिए। जब भी हम लोग इन्वेस्टमेंट करते हैं यानी कोई, अ, ये शेयर परचेस करते हैं तो उसके बदले में जो हमको रिटर्न मिलता है उसी को हम लोग क्या कहते हैं बच्चों, डिविडेंड। और डिविडेंड हमेशा किसके ऊपर मिलता है, ये बात भी मैंने आपको बताई थी, याद करो क्या बोला था, किसके ऊपर, फेस वैल्यू के ऊपर। यस वेरी गुड। तो, अ, यहाँ पे देखो डिविडेंड का रेट कितना दिया है, 20%। तो फिर हमें फाइंड आउट क्या करना है, find the rate of, uh, rate of return on investment. तो फिर हमको यहाँ पे रेट ऑफ रिटर्न बताना है, ठीक है। अच्छा मुझे एक बात बताइएगा, रेट ऑफ रिटर्न का बच्चों फॉर्मूला मैंने आपको क्या दिया था, क्या दिया था, देखो यहाँ पे लिखती हूँ, रेट ऑफ रिटर्न, अभी आपको यही निकालना है ना, तो आप देखो कि इसमें क्या क्या है, ठीक है। इससे आपको पता चलेगा कि आपको क्या क्या फाइंड आउट करना पड़ेगा। क्या दिया था मैंने आपको फॉर्मूला, बताइए बच्चों क्या आता है ऊपर, बताइए। डिविडेंड इनकम, तो यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे, डिविडेंड इनकम, ठीक है। फिर नीचे क्या आता है बताइएगा, सम इन्वेस्टेड, यानी कि टोटल इन्वेस्टमेंट, आपने कितना इन्वेस्ट किया वो, ठीक है, इंटू हंड्रेड। तो ये होता है आपका फॉर्मूला। तो अगर आपको रेट ऑफ रिटर्न बताना है तो आपके पास क्या-क्या होना चाहिए, आपके पास डिविडेंड इनकम होना चाहिए और दूसरी चीज़ आपके पास क्या होनी चाहिए, सम इन्वेस्टेड, ठीक है। तो अगर ये दोनों चीज़ें हम लोग फाइंड आउट कर लें तो उसके बाद हम लोग रेट ऑफ रिटर्न बहुत ही आसानी से कैलकुलेट कर सकते हैं, है ना। तो चलिए सबसे पहले हम लोग क्या निकालेंगे बच्चों, डिविडेंड इनकम, ठीक है। तो डिविडेंड इनकम आपको कैसे मिलेगा, डिविडेंड इनकम मतलब क्या, आपको कितना रिटर्न में अ, मिल रहा है, वो क्या होता है बच्चों आपका डिविडेंड। चलो फिर निकालते हैं। यहाँ पे हम लिखते हैं rate of dividend, rate of dividend कितना है, डिविडेंड का रेट बताइएगा, ट्वेंटी परसेंट। देखो इधर है ना, ये जो सारी चीज़ें हमने लिखी है अपने मन से लिखा क्या, नहीं नहीं, ये तो क्वेश्चन में दिया गया था। तो यहाँ पे हम लोग ब्रैकेट में क्या लिख देंगे, गिवन, ठीक है। अब यहाँ से हमारा काम चालू होता है, तो हम लोग यहाँ पे डिविडेंड फाइंड आउट करते हैं बच्चों, और डिविडेंड ऑन वन शेयर, ठीक है, डिविडेंड ऑफ वन शेयर। सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे ना, देखिएगा, वन शेयर का डिविडेंड निकालेंगे, उसके बाद फिर फिफ्टी शेयर का डिविडेंड निकालेंगे, ठीक है। तो डिविडेंड के लिए मैंने आपको फॉर्मूला क्या बताया था, क्या आता है, परसेंटेज ऑफ डिविडेंड, फिर मल्टीप्लाई करते हैं किससे, याद करो, बोलो, फेस वैल्यू से, क्योंकि डिविडेंड किसके ऊपर कैलकुलेट किया जाता है, फेस वैल्यू के ऊपर। भूल करके मार्केट वैल्यू मत लिखना, नहीं तो गलत हो जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पर देखिएगा बच्चों, परसेंटेज ऑफ डिविडेंड कितना है, डिविडेंड का रेट बताइए, ट्वेंटी परसेंट। तो यहाँ पे हम लिखेंगे twenty upon hundred into face value कितना है बच्चों, देखो एक शेयर का फेस वैल्यू कितना है, हंड्रेड, तो यहाँ पे लिख दिया हंड्रेड, ठीक है। अब देखो इससे इसको कैंसिल करो, इससे ये गया, तो यहाँ पर एक शेयर का डिविडेंड कितना आया बच्चों, ट्वेंटी आया, ठीक है। देखो यहाँ पे हम लिखते हैं dividend of one share which is equal to twenty rupees, कितना आया बच्चों, ट्वेंटी, ठीक है। समझा, ये बात आपको समझ में आई कैसे किया। अब उसके बाद हम लोग डिविडेंड निकालेंगे कितने शेयर्स का, तो फिफ्टी शेयर्स का। अब हम लिखेंगे इधर की now dividend of fifty shares, ठीक है। अब ये आपको कैसे मिलेगा, तो देखो फिफ्टी शेयर का हमको डिविडेंड निकालना है ना, तो हम क्या करेंगे फिफ्टी इंटू ट्वेंटी, क्योंकि सुनो आप ही सोचिएगा जरा, अगर एक शेयर पे इतना डिविडेंड मिल रहा है तो फिफ्टी पे कितना मिलेगा, इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, मल्टीप्लाई करने पड़ेगा, सिंपल सी बात है। तो चलो मल्टीप्लाई करो, फाइव टू ज़ा टेन, और ये दो ज़ीरो यहाँ पे आ गया मतलब वन थाउज़ेंड, ठीक है। तो यहाँ पे देखो डिविडेंड फिफ्टी शेयर्स का कितना आया, वन थाउज़ेंड, ओके, क्लियर है आपको। तो देख लीजिए हमने ये डिविडेंड इनकम तो पता कर लिया, अभी हमको सम इन्वेस्टेड निकालना है। सम इन्वेस्टेड का मतलब क्या, ये जो है ना कौन, मिस्टर अमोल, उन्होंने कितना इन्वेस्ट किया, ये आप कैसे निकालोगे। देखो इसके लिए भी आपको फॉर्मूला बताती हूँ। यहाँ पे हम लिखते हैं सम इन्वेस्टेड, ठीक है। तो उन्होंने कितना शेयर परचेज किया बच्चों, पचास, पचास शेयर परचेज किए। और कभी खरीदा जब मार्केट वैल्यू कितना था, अस्सी रुपये था एक शेयर का, तब जाके उन्होंने क्या किया था, फिफ्टी शेयर्स परचेज किए थे। तो हम क्या करेंगे, फिफ्टी इंटू एटी करेंगे। समझ में आया कि नहीं आपको? क्योंकि देखो जो मार्केट वैल्यू रहता है ना, उतने में ही हमको शेयर दिया जाता है। समझ में आ रहा है? मार्केट वैल्यू अगर अस्सी है तो अस्सी में ही इन्होंने शेयर को क्या किया होगा, खरीदा होगा, ठीक है। तो अभी मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, फाइव एट क्या होता है बच्चों, फोर्टी, ठीक है। यहाँ पे लिख देंगे फोर्टी, ये दो जीरो यहाँ पे आ जाएगा, यानी कि फोर थाउजेंड, बराबर। तो ये क्या हो गया बच्चों, टोटल इन्वेस्टमेंट यानी कि सम इन्वेस्टेड, ठीक है। तो यहाँ पे देखिएगा हमने डिविडेंड इनकम निकाल लिया है, इसके अलावा सम इन्वेस्टेड निकाल लिया है, तो हमको यही दोनों चीज़ें चाहिए थी। अभी हम लोग रेट ऑफ रिटर्न बता सकते हैं ना बहुत आसान तरीके से। तो यहाँ पे अभी हम लिखेंगे कि देयरफॉर रेट ऑफ रिटर्न, देखो रेट ऑफ रिटर्न, इसका पूरा आपको फॉर्मूला अच्छे से लिखना है। क्या लिखोगे बच्चों, डिविडेंड इनकम अपॉन में क्या आएगा, सम इन्वेस्टेड, ठीक है, सम इन्वेस्टेड इनटू हंड्रेड, बराबर। अब चलिए डिविडेंड इनकम कितना आया है बच्चों, ये देखो वन थाउजेंड, यहाँ पे लिख देंगे हम लोग वन थाउजेंड। सम इन्वेस्टेड कितना है बच्चों, फोर थाउजेंड, ये लीजिए यहाँ पे लिख दिया इनटू हंड्रेड, ठीक है। तो चलो अभी हम लोग कैंसिल करते हैं, जीरो जीरो गया, जीरो से जीरो गया, फिर यहाँ पे ये वाले जीरो से ये वाला जीरो गया। अभी इसको डिवाइड करके बताओ कितना आएगा, तो फोर टू ज़ा टेन और इसमें से दो बचेगा, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, मतलब कितना आया बच्चों, एक मिनट रुकिए, यस सही है, कितना आया बच्चों, ट्वेंटी फाइव परसेंट। याद रखना रेट ऑफ रिटर्न जो है ना वो हमेशा परसेंटेज में ही आता है। जहाँ पे भी रेट आया ना बच्चों, सुनो, जहाँ पे भी रेट आया यानी आपको वहाँ पे परसेंटेज तो लगाना ही है, ठीक है। तो रेट ऑफ रिटर्न आ चुका है कितना, ट्वेंटी फाइव परसेंट। तो लास्ट में आप लोग आंसर कैसे लिखोगे, यहाँ पे आप लिखिएगा कि therefore the rate of return on investment is investment which is equal to, क्या लिखोगे बच्चों, ट्वेंटी फाइव परसेंट, ओके। तो देख लीजिए यहाँ पे हमने क्वेश्चन नंबर टू कंप्लीट कर लिया है, ठीक है। बहुत सिंपल है, अगर आपको सारे फॉर्मूले आते हैं ना तो आप कर सकते हो, ठीक है। तो आप लोग इसको देखिए, अभी हम लोग ये वाला क्वेश्चन देखेंगे, ठीक है।
चलिए अभी हम लोग Question number 3 देख लेते हैं। तो ये है जी आपका थर्ड क्वेश्चन। इसमें क्या दिया है देखो, जोसेफ परचेज्ड फॉलोइंग शेयर्स, यानी जोसेफ ने क्या किया ना, ये सारे शेयर्स उसने परचेज किए, कंपनी ए का किया, कंपनी बी का और कंपनी सी का, ठीक है। तो फिर हमको क्या बताना है, फाइंड हिज टोटल इन्वेस्टमेंट, यानी जोसेफ का हमको यहाँ पे टोटल इन्वेस्टमेंट बताना है, ठीक है। तो चलिए फिर हम लोग फाइंड आउट करते हैं। टोटल इन्वेस्टमेंट मतलब क्या, उसने टोटल कितना रुपया खर्चा किया शेयर्स को परचेस करने के लिए, ठीक। तो चलो सबसे पहले हम लोग कंपनी ए का करेंगे बच्चों। यहाँ पे हम लिखते हैं, लाइन बाय लाइन करेंगे। यहाँ पे हम लिखते हैं फॉर कंपनी ए, ठीक है। पहले हम ये पता लगाएँगे कि उसने कंपनी ए में कितना पैसा लगाया, यानी कंपनी ए का शेयर कितने रुपए में खरीदा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा कंपनी ए का उसने कितना शेयर खरीदा बच्चों, 200। यहाँ पे हम लिखते हैं नंबर ऑफ शेयर्स, ठीक है, नंबर ऑफ शेयर्स कितना खरीदा, 200, which is equal to 200, बराबर। और देखो यहाँ पे हम लोग जानते हैं कि शेयर जो है वो हमको मार्केट वैल्यू में मिलता है, ठीक है, फेस वैल्यू में नहीं मिलता। फेस वैल्यू के ऊपर हम लोग डिविडेंड कैलकुलेट करते हैं और जब भी हम लोग शेयर परचेस करते हैं ना तो वो हमको मार्केट वैल्यू में दिया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे मार्केट वैल्यू दिया है क्या, नहीं दिया है। देखो यहाँ पे आपको एक हिंट दिया गया है मार्केट वैल्यू निकालने का। फेस वैल्यू है और प्रीमियम है। प्रीमियम मतलब क्या होता है, ज़्यादा, ठीक है। प्रीमियम यानी क्या होता है बच्चों, ज़्यादा, ठीक है। तो ये जो आपका शेयर है ना, कंपनी ए का शेयर अट्ठारह रुपये से प्रीमियम पे है। मतलब क्या हुआ इसका, अगर आपको मार्केट वैल्यू निकालना है तो आप कैसे निकालोगे बच्चों, फेस वैल्यू कितना है 2 और कितने से वो प्रीमियम पे है अट्ठारह रुपये से, तो इन दोनों को जब आप प्लस करोगे तब जाके आपको क्या मिलेगा बच्चों, मार्केट वैल्यू। मतलब जो इसका फेस वैल्यू है ना उससे अट्ठारह रुपये ज़्यादा है क्या, मार्केट वैल्यू। समझ में आया? तो इन दोनों को प्लस करोगे तो मार्केट वैल्यू आप लोगों को मिलेगा। ओके, क्लियर है, इस बात को ध्यान में रखना। तो चलो फिर यहाँ पे हम लोग मार्केट वैल्यू फाइंड आउट कर लेते हैं। तो क्या करेंगे बच्चों, फेस वैल्यू प्लस प्रीमियम, ठीक है। तो प्रीमियम कितना है और फेस वैल्यू कितना है दो रुपये और प्रीमियम कितना है अट्ठारह, यानी मार्केट वैल्यू क्या आ जाएगा शेयर का, ट्वेंटी रुपीज़, ठीक है। क्लियर है आपको, ये समझ में आया। अब इसका टोटल इन्वेस्टमेंट कितना हो जाएगा, चलो आपको बताती हूँ। सम इन्वेस्टेड, ठीक है, सम इन्वेस्टेड मतलब इसने कितना इन्वेस्ट किया इस कंपनी ए में, नंबर ऑफ शेयर्स, फॉर्मूला पता है ना, बार बार फॉर्मूला लिखोगे तो याद होगा, number of shares into market value. तो उसने कितना शेयर ये खरीदा था, तो 200, और एक शेयर का प्राइस कितना है बच्चों, बीस रुपये है ना, market value of one share is twenty rupees, यानी कि सम इन्वेस्टेड कितना आ जाएगा बच्चों, टोटल इन्वेस्टमेंट कंपनी ए में दोनों का मल्टीप्लाई कर देंगे, टू टू ज़ा फोर और यहाँ पे फोर थाउजेंड, यानी टोटल उसने कितना खर्चा किया, मतलब कितना इन्वेस्ट किया कंपनी ए में, तो चार हज़ार रुपये, ठीक है। ये तो कंपनी ए का हमने निकाला बच्चों, ठीक है, ये कंपनी ए का निकाला, अभी कंपनी बी का करेंगे। यहाँ पे अभी हम लिखते हैं फॉर कंपनी बी, ठीक है। इसी प्रकार से तीनों का करेंगे और जो भी आएगा ना, ये तीनों को लास्ट में हम लोग प्लस कर देंगे, बस वही हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा। यहाँ पे हम लिखेंगे फॉर कंपनी बी, तो देखो यहाँ पे उसने कितने शेयर्स खरीदे, हम लिखते हैं नंबर ऑफ शेयर्स 45 और मार्केट वैल्यू है शेयर का 500 रुपीज़, बराबर। तो सम इन्वेस्टेड कितना आएगा, यहाँ पे हम लिखेंगे therefore sum invested which is equal to, formula क्या था, number of shares into market value. तो लिखिए, बार बार फॉर्मूला लिखिए ताकि आपको याद हो जाए। चलो अभी बताओ नंबर ऑफ शेयर्स, कितना शेयर उसने खरीदा है 45 और मार्केट वैल्यू कितना है शेयर का 500 रुपीज़। दोनों को मल्टीप्लाई कर करके बताइए कितना आंसर आएगा। यहाँ पे लिखेंगे therefore sum invested which is equal to, चलो मल्टीप्लाई करते हैं, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, टू आ गया, ठीक है, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, टू आ गया, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, एक मिनट, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी और टू, टू ट्वेंटी फाइव और ये डबल जीरो, यानी बाईस हज़ार पाँच सौ, ठीक है। मतलब कंपनी बी में उसने कितना इन्वेस्टमेंट किया, तो इतने का, इतने का शेयर उसने कंपनी बी का खरीदा। अभी कंपनी सी के लिए भी कैलकुलेशन करेंगे, यहाँ पे हम लिखेंगे फॉर कंपनी सी। समझ में आ रहा है ना आपको, हर बार हम एक ही काम कर रहे हैं, देखो देखो ध्यान से, बस यहाँ पे ये थोड़ा सा डिफरेंस, अ, डिफरेंट था क्योंकि इसमें मार्केट वैल्यू नहीं दिया था, बाकी ये दोनों में तो सेम है। ओके, तो यहाँ पे नंबर ऑफ शेयर्स कितना है बच्चों, लिखते हैं हम लोग number of shares. So how many shares, कितने हैं, खाली बस एक, तो नंबर ऑफ शेयर लिखते हैं ना, यस। उसके बाद यहाँ पे market value of one share is rupees ten thousand five hundred and forty, तो उसका टोटल इन्वेस्टमेंट कितना आ जाएगा, यहाँ पे हम लिखेंगे सम इन्वेस्टेड वन इंटू, अच्छा पूरा लिखिएगा, फॉर्मूला भी आप लिख सकते हो, number of share into market value, ठीक है। तो नंबर ऑफ शेयर कितना है बच्चों, वन है, तो यहाँ पे हम लोग लिख देंगे वन, और मार्केट वैल्यू कितना है, देखो नंबर ऑफ शेयर है वन और मार्केट वैल्यू कितना है बच्चों, ten thousand five hundred and forty. अब देखो इसका वन में मल्टीप्लाई करोगे तो वही आएगा, मतलब यहाँ पे सम इन्वेस्टेड कितना आ गया, ten thousand five hundred and forty rupees. Okay, ठीक है बच्चों, तो ध्यान से देखिएगा, एक बार आपको फिर से बताती हूँ। देखो ये जो जोसेफ है ना, उसने कंपनी ए में कितना इन्वेस्ट किया, तो चार हज़ार रुपये, कंपनी बी में उसने कितना इन्वेस्ट किया, तो बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये, और कंपनी सी में कितना इन्वेस्ट किया, दस हज़ार पाँच सौ चालीस रुपये। ठीक है, हमें यहाँ पे क्या बताना है बच्चों, उसका टोटल इन्वेस्टमेंट बताना है। तो टोटल इन्वेस्टमेंट के लिए अभी हम क्या करेंगे, ये तीनों जो इन्वेस्टमेंट आया है ना, इन सभी को हम लोग प्लस कर देंगे। तो यहाँ पे हम लिखते हैं कि नाउ टोटल इन्वेस्टमेंट, कैसे मिलेगा? देखो कंपनी में, कंपनी ए में उसने कितना इन्वेस्ट किया बच्चों? चार हज़ार, बराबर। कंपनी बी में बाईस हज़ार पाँच सौ, कंपनी सी में दस हज़ार पाँच सौ चालीस। चलो अभी इन सभी का टोटल करो, बताओ कितना आता है। तो चलिए चार हज़ार और दस हज़ार पाँच सौ चालीस कितना हो जाएगा? एक मिनट इधर करते ना, चार बाईस छब्बीस हज़ार पाँच सौ, छब्बीस हज़ार पाँच सौ और मैं इधर करती हूँ, देखो छब्बीस हज़ार पाँच सौ प्लस दस हज़ार पाँच सौ चालीस, तो ज़ीरो चार पाँच पाँच दस छः एक सात, कितना आया बच्चों? Thirty, thirty seven thousand forty, okay rupees. तो यहाँ पे हम लिखते हैं thirty seven thousand forty rupees, मतलब उसका टोटल इन्वेस्टमेंट कितना है तो इतना है, ठीक है। आप कर लीजिएगा, यही आएगा मेरे ख्याल से, हाँ सही है, ठीक है। तो यहाँ पे लास्ट में आप लोग आंसर लिख दीजिएगा कि therefore total investment of Joseph which is equal to thirty seven thousand forty rupees, okay. So this is your final answer. आप लोग देख सकते हो क्वेश्चन नंबर थ्री यहाँ पे कंप्लीट हुआ, ओके। तो बताइए आसान लगा कि नहीं, कमेंट करके जरूर बताना। हाँ देखो इसको। तो चलिए बच्चों अभी अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो ये है आपका क्वेश्चन नंबर फोर। इसमें क्या बोला जा रहा है कि Shrimati Deshpande purchase share of face value rupees five at a premium of rupees twenty, यानी कि ये जो श्रीमती देशपांडे है ना, इन्होंने क्या किया है बच्चों, शेयर्स को परचेज किया है, ठीक है। तो शेयर का फेस वैल्यू कितना है, पाँच रुपए, और प्रीमियम कितना है बच्चों, बीस रुपए, यानी मार्केट वैल्यू क्या हो जाएगा बोलो तो, याद है पिछले वाले क्वेश्चन में हमने किया था क्वेश्चन नंबर थ्री में, वैसे ही करना है। बताओ मार्केट वैल्यू हम कैसे निकालेंगे, फेस वैल्यू प्लस प्रीमियम। तो चलो फिर यहाँ पे लिखते हैं, सबसे पहले हम क्या लिखेंगे बच्चों, यहाँ पे फेस वैल्यू लिखते हैं, ठीक है। फेस वैल्यू कितना है बच्चों, फाइव रुपीज़, ठीक है। इसके अलावा प्रीमियम कितना है, ट्वेंटी रुपीज़, ठीक है। तो मार्केट वैल्यू क्या हो जाएगा, यहाँ पे हम लिखेंगे market value of each share, ठीक है। हर एक शेयर का मार्केट वैल्यू कितना हो जाएगा बच्चों, क्या करेंगे हम, फेस वैल्यू प्लस प्रीमियम, अच्छे से पूरा लिखने का एग्जाम में भी, ठीक है। फिर फेस वैल्यू कितना है देखो पाँच, और प्रीमियम कितना है बच्चों ट्वेंटी, तो फिर दोनों मिला करके कितना हो जाएगा ट्वेंटी फाइव रुपीज़। तो ये आपका क्या है, market value of each share, ठीक है, market value of each share. समझा, ये बात आपको समझ में आ गई। अब इसके आगे क्या दिया है कि how many shares will she get for rupees twenty thousand, यानी कि सपोज करो कि उनका जो टोटल इन्वेस्टमेंट है ना वो कितना है बच्चों, ट्वेंटी थाउजेंड है। तो फिर आपको क्या बताना है कि उन्होंने कितना शेयर परचेस किया, ठीक है, मतलब उनके पास कितने शेयर आए, इतना रुपया जब उन्होंने खर्चा किया तो उनके पास कितने शेयर्स आए वो आपको बताना है, ठीक है। तो याद है आपको number of shares find out करने के लिए मैंने आपको एक फॉर्मूला बताया था, याद कीजिए। देखो आपको बताया था ना, जैसे कि एक और चीज़ बताती हूँ, देखो दो फॉर्मूले मैंने आपको बताए थे और दोनों एक दूसरे से कनेक्टेड थे। जैसे अगर हमको, सुनिएगा बड़े ध्यान से, अगर हमको सम इन्वेस्टेड बताना है, सम इन्वेस्टेड फाइंड आउट करना है, तो इसके लिए मैंने आपको क्या फॉर्मूला बताया था बच्चों, number of shares into market value, ठीक है। ये फॉर्मूला मैंने आपको दिया था पहला वाला। अब देखो यहाँ पे हमको क्या पता लगाना है, तो हमें यहाँ पे number of shares find out करना है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, मार्केट वैल्यू को इधर ले लेंगे, मार्केट वैल्यू इधर आ जाएगा यहाँ से यहाँ, यानी नंबर ऑफ शेयर्स के लिए हमको फॉर्मूला क्या मिला बच्चों, sum invested upon market value, ठीक है। तो देखो सम इन्वेस्टेड है ना हमारे पास, यानी उनका टोटल इन्वेस्टमेंट है कितना, ट्वेंटी थाउजेंड। तो यहाँ पे हम लिखते हैं कि सम इन्वेस्टेड कितना दिया है बच्चों, ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़, ठीक है। तो अब हमें जो इन्फॉर्मेशन चाहिए ना वो हमारे पास है, यानी हम इन दोनों की मदद से, देखो इन दोनों की मदद से क्या बता सकते हैं, नंबर ऑफ शेयर्स बता सकते हैं। तो चलिए फिर देरी किस बात की, यहाँ पे हम लिखेंगे therefore number of shares, formula अभी अभी बताया ना आपको, number of shares which is equal to क्या हो जाएगा बच्चों, sum invested upon market value. Yes very good, चलिए लिखते हैं मार्केट वैल्यू। तो टोटल उन्होंने कितना इन्वेस्ट किया है, बीस हज़ार। मार्केट वैल्यू कितना है बच्चों, पच्चीस रुपये है ना। अब चलो इसको सॉल्व करो, पता लग जाएगा। और तो कैसे किया जाए इसको, देखो आपको बताती हूँ। सबसे पहले चलो इसको फोर से पहले कैंसिल कर देते हैं। फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, फोर, एक मिनट, फोर से नहीं फाइव से करो, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव और फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, इधर आ गया चार हज़ार, ठीक है। अब इसको कैंसिल करो, फाइव एट ज़ा फोर्टी, कितना आ गया बच्चों, एट हंड्रेड, यानी कि नंबर ऑफ शेयर्स कितना आया, यहाँ पे लिखते हैं नंबर ऑफ शेयर्स, ठीक है, देयरफॉर नंबर ऑफ शेयर्स कितना आ गया बच्चों, एट हंड्रेड, ठीक है। तो लास्ट में आंसर कैसे लिखोगे, मिल गया, यही हमको बताना था। यानी ये जो, ये श्रीमती देश पांडे है ना, उनको बीस हज़ार में कितना शेयर मिलेगा बच्चों, तो आठ सौ शेयर्स उनको मिलेंगे। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे कि therefore Shrimati Deshpande will get eight hundred shares, ठीक है, eight hundred shares for rupees twenty thousand. समझ में आया आपको? मतलब जो श्रीमती देशपांडे है ना, उनको कितना शेयर मिलेगा, आठ सौ शेयर्स मिलेंगे, कितने रुपए में, तो ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ में, ठीक है। फॉर भी यहाँ पे लिख सकते हो, इन लिखा तो भी चलेगा। एक बार इसको रीड करते अभी समझेगा। Some Shrimati Deshpande will get eight hundred shares for rupees twenty thousand, चलेगा चलेगा, ऐसे लिखा ना स्टेटमेंट में तो भी ठीक है, करेक्ट है, ओके। तो यहाँ पे आपका जो फोर्थ क्वेश्चन है वो हो चुका है कंप्लीट। अभी हम लोग अगले सवाल पे चलेंगे। तो देख लीजिए जी, ये है आपका क्वेश्चन। चलो देखो इसमें क्या हमको निकालना है, मतलब क्या फाइंड आउट करना है, देखिएगा। Shri Shantilal has purchase 150 shares of face value rupees hundred, यानी कि शांतिलाल ने कितना शेयर परचेज किया है बच्चों? 150, ठीक है। और फेस वैल्यू कितना है शेयर का? 100, और मार्केट वैल्यू कितना है? 120, ठीक है। फिर company has paid dividend at seven percent, मतलब जो कंपनी है ना वो कितना डिविडेंड पे करने वाली है, तो सेवन परसेंट, ठीक है। अच्छा एक बात बताओ, डिविडेंड कौन से वैल्यू के ऊपर कैलकुलेट किया जाता है? यस एवरीवन, किसके ऊपर? फेस वैल्यू के ऊपर, ठीक है। फिर find the rate of return on his investment, यानी हमको यहाँ पे बच्चों रेट ऑफ रिटर्न बताना है, ठीक है। तो जो भी इंफॉर्मेशन दी गई है चलिए हम सबसे पहले उसको लिख लेते हैं एक एक करके। सबसे पहले तो फेस वैल्यू यहाँ पे लिखा जाएगा, ये शेयर्स भी लिख लेते हैं, number of shares, number of shares कितना शेयर खरीदा उन्होंने? 150, बराबर। फिर face value which is equal to hundred and market value is कितना है बच्चों? 120 रुपीज, ठीक है। इसके अलावा और कुछ भी यहाँ पे इंफॉर्मेशन दी गई है? यस दिया है ना, रेट ऑफ डिविडेंड, डिविडेंड का रेट भी दिया गया है, रेट ऑफ डिविडेंड क्या है? सेवन परसेंट, बराबर। तो ये सारी इंफॉर्मेशन आपके क्वेश्चन में दी गई है। अभी इसकी मदद से आपको क्या बताना है? रेट ऑफ रिटर्न बताना है, ठीक है। तो देखो अभी अगर आपको रेट ऑफ रिटर्न बच्चों फाइंड आउट करना है तो इसके लिए मैंने आपको फॉर्मूला क्या दिया था, याद करने की कोशिश कीजिए। ऊपर क्या आता है? डिविडेंड इनकम, फिर नीचे क्या आता है बच्चों? सम इन्वेस्टेड, ठीक है। ये फॉर्मूला मैंने आप लोगों को पहले ही दे दिया था, बराबर, इंटू हंड्रेड। मतलब अगर हमको रेट ऑफ रिटर्न चाहिए तो हमारे पास डिविडेंड का इनकम होना चाहिए, मतलब डिविडेंड से हमको कितना इनकम मिलेगा वो, और सम इन्वेस्टेड यानी कि ये जो है ना शांतिलाल जी ने कितना इन्वेस्ट किया, टोटल इन्वेस्टमेंट आपको पता होना चाहिए, तब जाके आप लोग रेट ऑफ रिटर्न यहाँ पे बता सकते हो, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग डिविडेंड इनकम फाइंड आउट कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे कि डिविडेंड ऑन वन शेयर, ठीक है, एक शेयर का सबसे पहले डिविडेंड निकालेंगे। तो देखो इसके लिए मैंने आपको फॉर्मूला क्या दिया था बच्चों, याद करने की कोशिश करो, rate of dividend into face value की market value, yes very good, face value याद रखना, डिविडेंड हमेशा कैलकुलेट करते हैं फेस वैल्यू के ऊपर, ठीक है। तो यहाँ पे देखो रेट ऑफ डिविडेंड कितना है, सेवन परसेंट, तो हम लोग क्या लिख सकते हैं, seven upon hundred into face value is क्या है यहाँ पे हंड्रेड, तो हंड्रेड से हंड्रेड गया, यानी कि यहाँ पे देखो डिविडेंड एक शेयर के ऊपर कितना मिलेगा, सात रुपये, ठीक है। तो कितने शेयर्स खरीदे हैं, एक सौ पचास, तो एक सौ पचास के ऊपर कितना होगा, देखो यहाँ पे हम लिखेंगे देयरफॉर डिविडेंड ऑन डिविडेंड, थोड़ा नीचे करते हैं, डिविडेंड ऑन 150 शेयर्स, ठीक है। 150 शेयर्स के ऊपर कितना डिविडेंड मिलेगा बच्चों, क्या करना पड़ेगा, 150 में मल्टीप्लाई करो सात से, है ना। देखो अगर एक शेयर के ऊपर सात रुपये मिल रहे हैं तो 150 के ऊपर एक सौ पचास शेयर्स का कितना डिविडेंड मिलेगा, मल्टीप्लाई करने के बाद पता चलेगा। चलो कितना आएगा बच्चों? सेवन फाइव से थर्टी फाइव, थ्री, यस, एक सौ पाँच, और ये इधर से ज़ीरो आ गया, मतलब एक हज़ार पचास रुपये, ठीक है। ये आपका क्या हो गया बच्चों? डिविडेंड का इनकम, ठीक है। चलो यहाँ पे लिखते हैं डिविडेंड ऑन 150 शेयर्स, यानी कि डिविडेंड इनकम। क्लियर है आपको? चलो ये बात तो आप समझ गए। अभी हमको सम इन्वेस्टेड निकालना है, तो अभी सम इन्वेस्टेड कैसे निकालेंगे? यहाँ पे हम लिखेंगे नाउ सम इन्वेस्टेड। इसके लिए फॉर्मूला क्या था students? Number of shares into market value. Yes, चलो लिखते हैं। यहाँ पे हम लिखेंगे नाउ सम इन्वेस्टेड, फॉर्मूला भी लिखने का, ठीक है, number of shares into market value, बराबर। तो कितना शेयर खरीदा है? 150 शेयर खरीदा है। मार्केट वैल्यू क्या था? 120 रुपया। चलो अभी मल्टीप्लाई करके बताओ कितना आएगा। कीजिए कीजिए फटाफट से, मैं भी करती हूँ, ठीक है, मुझे ही करना पड़ेगा। 12, ठीक है, तो टू फाइव ज़ा टेन, फिर एक आया टू थ्री पाँच एक ज़ीरो पाँच तीन आठ, ये हो गया, फिर ये दो ज़ीरो यहाँ पे, मतलब एक मिनट, अट्ठारह हज़ार, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं बच्चों एटीन थाउजेंड, यानी इनका टोटल इन्वेस्टमेंट कितना था शांतिलाल जी का? अट्ठारह हज़ार रुपये, बराबर। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं कि therefore sum invested which is equal to rupees eighteen thousand, बराबर। तो देखो जो हमको चाहिए था वो तो हमने निकाल लिया है। अब हम क्या कर सकते हैं, रेट ऑफ रिटर्न बहुत ही आसानी से कैलकुलेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम लिखेंगे कि देयरफॉर रेट ऑफ रिटर्न, इसका फॉर्मूला बताइएगा ज़रा। अब भी पीछे मैंने लिख करके दिया था ना, क्या आता है? Dividend income upon total investment, मतलब सम इन्वेस्टेड, ठीक है। टोटल भी लिख सकते हो, लेकिन इधर वही लिखा है ना, इसके लिए यही लिखने का, इंटू हंड्रेड। और रेट ऑफ रिटर्न हमेशा किसमें आता है? परसेंटेज में आता है, ठीक है। तो डिविडेंड इनकम कितना है बच्चों, देखिएगा यहाँ पे एक हज़ार पचास रुपये, बराबर। और सम इन्वेस्टेड कितना है? Eighteen thousand rupees and multiplied by hundred. अब इसको कैसे सॉल्व किया जाए बताइए, चलिए ना मैं आपको बताती हूँ कैसे होगा। देखो ये वाले ज़ीरो से ये वाला ज़ीरो गया, ये वाले ज़ीरो से ये कटा, ठीक है। अब यहाँ पे क्या बचा है, ऊपर बचा है एक हज़ार पचास और नीचे बचा है एक सौ अस्सी। चलो आपको कहाँ पे करके बताओ, इधर मैं थोड़ा करती हूँ, ठीक है। दिखाई दे रहा है ना आपको, इधर एक हज़ार पचास नीचे है जी 180, ठीक है, यही है ना, हाँ। अब कैसे होगा, देखो यहाँ पे ये ज़ीरो से ये वाला ज़ीरो कट गया, ठीक है। अभी हम इसको थ्री से कैंसिल करते हैं, तो ऊपर को जब थ्री से कैंसिल करेंगे थ्री थ्री से नाइन, थ्री फाइव से फिफ्टी, मतलब थर्टी फाइव आएगा, और नीचे क्या आएगा थ्री सिक्स से एटीन, बराबर। अब ये थर्टी फाइव को सिक्स से कैंसिल करो, मतलब डिवाइड करने की कोशिश करो, तो सिक्स फाइव से थर्टी होता है, फिर इधर पाँच बचेगा, पॉइंट लगाएंगे, जीरो बढ़ाएंगे, फिर ये कितने बार में जाएगा, तो सिक्स एट ज़ा फोर्टी एट, बराबर। फिर दो बचेगा, सिक्स थ्री ज़ा एटीन, फिर से दो बचेगा, यानी सिक्स थ्री ज़ा एटीन, मतलब थ्री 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 करके आता ही रहेगा। तो हम क्या करेंगे, बस इतना ही लिखेंगे, इतना आपको लिखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है बच्चों। तो इसको सॉल्व करने के बाद आंसर कितना आया बताइएगा, five point eight three percent, समझा। ये क्या हो गया हमारा रेट ऑफ रिटर्न, यहाँ पे लिख देते हैं therefore rate of return which is equal to five point eight three percent. समझा ना आपको कैसे किया। चलिए अब मैं इसको मिटा दूं क्या, ये कैलकुलेशन बेसिक कैलकुलेशन तो आपको आता ही है, ठीक है। तो फाइनली हमने यहाँ पे ये जो आपका क्वेश्चन नंबर फाइव है ना, इसको भी कंप्लीट कर लिया है, आप लोग देख सकते हो। अब उसके बाद एक ही क्वेश्चन बचा हुआ है, क्वेश्चन नंबर सिक्स, वो भी सिंपल है, पहले आप इसको देखो फिर मैं आपको लास्ट वाला क्वेश्चन बताती हूँ। चलिए अभी सब लोग इधर देखिएगा, ये है आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स। इसमें क्या दिया गया है कि if the face value of both the shares is same then which investment out of the following is more profitable. जैसे कि यहाँ पे दो कंपनी की बात की जा रही है, एक तो है कंपनी ए, दूसरा है कंपनी बी, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बोला गया है कि अगर इन दोनों कंपनीज का जो फेस वैल्यू है ना शेयर का, अगर वो सेम है, जैसे कि सपोज करो कि कंपनी ए का जो शेयर है ना उसका फेस वैल्यू है एक्स, ठीक है, तो बी का भी कितना होगा बच्चों, एक्स ही होगा, ठीक है। समझ में आ रहा है आपको। यहाँ पे क्या बोला गया है कि दोनों शेयर्स का जो फेस वैल्यू है ना वो क्या है सेम, तो हम लोग उन दोनों को क्या कंसिडर कर लेंगे, एक्स कंसिडर कर लेंगे, ठीक है। तो हमें क्या बताना है कि कौन सा वाला इन्वेस्टमेंट ज़्यादा प्रॉफिटेबल है, ठीक है, कंपनी ए में, अ, इन्वेस्ट करना ज़्यादा प्रॉफिटेबल है या फिर कंपनी बी में, ठीक है। तो इसका पता आप कैसे लगाओगे, देखो एक सिंपल सी बात बताती हूँ, जिसका रेट ऑफ रिटर्न ज़्यादा होगा, ध्यान से सुनो मेरी बातों को, जिस कंपनी का रेट ऑफ रिटर्न ज़्यादा होगा वही वाला, अ, क्या होगा, मोर प्रॉफिटेबल, यानी उसी कंपनी से ज़्यादा प्रॉफिट मिलेगा, ठीक है। यानी हमको निकालना क्या है, तो यहाँ पे हमको कंपनी ए और कंपनी बी का ना rate of return find out करना है बच्चों, ठीक है, समझे। तो चलो फिर स्टार्ट करते हैं कैलकुलेशन, है ना, बहुत ही सिंपल है। चलो क्या करेंगे हम, यहाँ पे कंपनी ए का कैलकुलेशन करते हैं, यहाँ पे लिखते हैं फॉर कंपनी ए, ठीक है।
और यहाँ पे कंपनी बी का कर देते हैं, फॉर कंपनी बी, दोनों का साथ साथ में हो जाएगा, है ना। आप चाहो तो इधर एक लाइन भी ऐसे खींच सकते हो, ठीक है। अब देखो फेस वैल्यू हमको पता नहीं है किसी भी कंपनी का, तो उसको हम लोग क्या कंसिडर करेंगे बच्चों, एक्स कंसिडर करेंगे। तो यहाँ पे हम लिखते हैं कि let the face value of one share be rupees X, ठीक है। और यहाँ पे भी हम लोग वही सेम चीज लिखेंगे, let the face value of one share be rupees X, ठीक है। अब देखो बच्चों, अगर आपको रेट ऑफ रिटर्न निकालना है तो आपके पास क्या क्या होना चाहिए, जरा मुझे बताइएगा। तो आपके पास क्या क्या होना चाहिए, फॉर्मूला क्या होता है, ऊपर हम क्या लिखते हैं डिविडेंड इनकम, नीचे क्या लिखते हैं सम इन्वेस्टेड, मतलब हमारे पास टोटल डिविडेंड होना चाहिए और टोटल इन्वेस्टमेंट होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे देखो कुछ नंबर ऑफ शेयर्स दिया गया है क्या कि इन्होंने कंपनी ए के इतने शेयर्स हैं और कंपनी बी के इतने शेयर्स खरीदे गए हैं, ऐसा कुछ दिया है नहीं ना। तो हम लोग यहाँ पे एक एक शेयर की ही बात करेंगे, ठीक है। तो कैसे होगा, सबसे पहले हम लोग डिविडेंड यहाँ पे फाइंड आउट करेंगे, ठीक है। यहाँ पे हम लिखते हैं डिविडेंड, ओके, डिविडेंड। डिविडेंड निकालने के लिए मैंने आपको फॉर्मूला क्या बताया था, याद है आपको? रेट ऑफ डिविडेंड इनटू किससे मल्टीप्लाई करते थे हम, यस फेस वैल्यू से, क्योंकि मैंने आपको बताया है कि डिविडेंड को हमेशा फेस वैल्यू के ऊपर ही कैलकुलेट किया जाता है, ठीक है। और ये डिविडेंड निकालने के लिए ही हमने क्या किया है, फेस वैल्यू को कंसिडर किया है, ठीक है। तो चलिए फिर देखिए यहाँ पे कंपनी ए में जो डिविडेंड का रेट है वो कितना है बच्चों, सिक्सटीन परसेंट है ना। तो यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं, सिक्सटीन अपॉन हंड्रेड लिख सकते हैं, सही बात है ना। और फेस वैल्यू को हमने क्या कंसिडर किया है, देख करके बताइए, एक्स कंसिडर किया है। अब इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कीजिए, बताइए कितना आएगा। तो अगर मैं इन दोनों को सॉल्व करूंगी ना तो पता ही कितना आएगा, ये समझ लो इधर चला जाएगा तो यहाँ पे हो जाएगा zero point one six x, ठीक है। तो ये क्या आ गया बच्चों, डिविडेंड इनकम, ठीक है, ये है आपका डिविडेंड, समझा। अब उसके बाद हमको ये पता लगाना पड़ेगा सम इन्वेस्टेड, तभी तो हम लोग rate of return find out कर पाएंगे। तो सम इन्वेस्टेड कितना होगा बच्चों, यहाँ पे हम लोग एक शेयर ले रहे हैं क्योंकि यहाँ पे नंबर ऑफ शेयर कुछ बताया नहीं गया है, तो एक शेयर का प्राइस कितना है बच्चों, अस्सी रुपये। तो ये हो गया जी आपका सम इन्वेस्टेड, ठीक है। यानी आप ऐसे समझिए कि कोई पर्सन है जिसने क्या किया है, जिसने ये कंपनी का एक ही शेयर परचेस किया है, ठीक है, ऐसे समझो। चलो अभी यहाँ पे रेट ऑफ रिटर्न हम लोग फाइंड आउट करते हैं। यहाँ पे लिखेंगे नाउ रेट ऑफ रिटर्न, इसके लिए मैंने आपको फॉर्मूला क्या दिया था, याद करो फटाफट से। रेट ऑफ रिटर्न फॉर्मूला क्या था, डिविडेंड इनकम अपॉन, ये देखो जगह कम पड़ गया ना, रुको एक काम करते थोड़ा इसको इधर लिखते हैं। चलिए फॉर्मूला लिखते हैं, क्या था बच्चों, डिविडेंड इनकम अपॉन में क्या आता है? सम इन्वेस्टेड। फिर हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं किससे? हंड्रेड से, बराबर। तो अब देखो डिविडेंड इनकम कितना है बच्चों, ये देखो यहाँ पे आया था ना डिविडेंड इनकम कितना, zero point one six x, बराबर। और सम इन्वेस्टेड कितना है बच्चों देखिएगा एटी रुपीज़, तो यहाँ पे हम लिख देंगे एटी इंटू हंड्रेड। अब इसको सॉल्व कीजिए, अभी आपको आंसर मिल जाएगा। तो चलिए फिर देरी किस बात की, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये जो पॉइंट है वो शिफ्ट हो जाएगा, पता है ना आपको। देखो zero point one six into hundred करके देखो, पता है कितना आएगा, सिक्सटीन आएगा, ठीक है। और ये जो एक्स है उसको तो हमें लिखना ही है, फिर यहाँ पे एटी। अब इसको कैंसिल कीजिए तो देखो क्या हो जाएगा, सिक्सटीन वन से सिक्सटीन, सिक्सटीन फाइव से क्या होता है बच्चों एटी। मतलब यहाँ पे रेट ऑफ रिटर्न कितना है, देखो आर ओ आर यानी कि रेट ऑफ रिटर्न कितना आया, एक्स अपॉन फाइव परसेंट, बराबर। ये बात आपको समझ में आई। तो जैसे हमने इधर फाइंड आउट किया उसी प्रकार से हमको कंपनी बी का भी रेट ऑफ रिटर्न निकालना है, ठीक है। तो जो प्रोसेस हमने इधर किया वही सेम टू सेम इधर भी करना है। चलो सबसे पहले क्या निकालेंगे बच्चों, डिविडेंड इनकम, बराबर। तो डिविडेंड इनकम निकालने के लिए फॉर्मूला मैंने क्या बताया था, rate of dividend into face value. Yes very good. चलिए फिर यहाँ पे लिखते हैं फेस वैल्यू। तो बताना जरा रेट ऑफ डिविडेंड यहाँ पे कंपनी बी में कितना है, ट्वेंटी परसेंट। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे बच्चों, ट्वेंटी अपॉन हंड्रेड, ठीक है। Twenty upon hundred into face value is, face value कितना है बच्चों एक शेयर का, एक्स रुपीज, बराबर। अब यहाँ पे क्या कर सकते हैं हम, देखो इससे ये कैंसिल हो जाएगा। इसके अलावा अगर मैं इसको सिंप्लीफाई करूँ तो क्या आ जाएगा, जीरो पॉइंट टू एक्स, बस इतना ही आएगा ना, जीरो पॉइंट टू एक्स। पता है ना कैसे आया, जब आप डिवाइड करोगे तो जीरो पॉइंट टू आएगा। तो ये क्या है जी, आपका डिविडेंड है, बराबर। अब हमको क्या निकालना पड़ेगा बच्चों, सम इन्वेस्टेड, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिखते हैं कि सम इन्वेस्टेड। अब इसके लिए आपको ऊपर देखना पड़ेगा, देखिएगा एक शेयर का मार्केट वैल्यू कितना है, क्योंकि जितना मार्केट वैल्यू रहेगा उतने में ही आप शेयर खरीदोगे, यानी वही आपका क्या होगा बच्चों, टोटल इन्वेस्टमेंट होगा। तो कितना है, वन ट्वेंटी रुपीज़, ये लीजिए जी हमने लिख दिया। अभी हमको फाइंड आउट करना है बच्चों रेट ऑफ रिटर्न, बराबर, रेट ऑफ रिटर्न। तो इसके लिए फॉर्मूला क्या दिया था, ये देखो dividend income upon sum invested into hundred. तो यहाँ पे हम लिखते हैं dividend income upon sum invested into hundred, ठीक है। अब चलिए वैल्यूज पुट करते हैं। तो डिविडेंड इनकम कितना है बच्चों, कहाँ पे है, ये देखो जीरो पॉइंट टू एक्स, ये लीजिए जी हमने लिख दिया। सम इन्वेस्टेड कितना बच्चों, वन ट्वेंटी, फिर इंटू हंड्रेड। अब इसको डिवाइड करो, मतलब इसको सिंप्लीफाई करो। तो अगर इन दोनों का एक काम करते सुनो, ये जीरो से जीरो कैंसिल, फिर इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे तो ये जो पॉइंट है ना वो शिफ्ट हो जाएगा, मतलब यहाँ पे आएगा टू एक्स ओनली और यहाँ पे बारह, ठीक है।
अब इसको कैंसिल करो, टू वन ज़ा टू, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, तो यहाँ पे क्या आ गया बच्चों, एक्स अपॉन सिक्स परसेंट, ठीक है। तो ये क्या है, rate of return company B का, और कंपनी ए का रेट ऑफ रिटर्न कितना है, एक्स अपॉन फाइव परसेंट। यहाँ पे लिख दूं मैं, देखो rate of return, therefore rate of return. अभी देखो लास्ट में आंसर लिखना बाकी है, अभी ये आपका फाइनल आंसर नहीं है, ठीक है, ज़्यादा खुश होने की ज़रूरत नहीं है, अभी मेन आंसर तो बाकी है। अभी तो हमने क्या निकाला, कंपनी ए और बी का रेट ऑफ रिटर्न निकाला। मैंने आपको क्या बोला था कि जिस कंपनी का रेट ऑफ रिटर्न ज़्यादा रहेगा वही कंपनी में इन्वेस्टमेंट करना ज़्यादा प्रॉफिटेबल होगा, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो क्या आया है बच्चों, इधर एक्स अपॉन फाइव और इधर एक्स अपॉन सिक्स, तो दोनों में से कौन बड़ा, कुछ समझ नहीं आ रहा ना, क्योंकि अगर यहाँ पे कोई नंबर होता जैसे एटी या फिर नाइन्टी, नाइन्टी परसेंट इस प्रकार से होता तब तो आप आसानी से बता देते कि कौन सा बड़ा है कौन सा छोटा है। लेकिन यहाँ पर कैसे बताओगे, तो देखो आप, आपको एक बात बताती हूँ, सुनो। अगर मैंने एक्स के प्लेस पे सपोज करो, एक्स के प्लेस पे एक्स का वैल्यू अगर मैंने थ्री हंड्रेड ले लिया, ठीक है, थ्री हंड्रेड, अब मैं इसके प्लेस पे थ्री हंड्रेड पुट कर रही हूँ, ध्यान से देखना, हाँ, मैं आपको क्या बताना चाहती हूँ, सुनो। थ्री हंड्रेड और फिर नीचे क्या है बच्चों, फाइव, ठीक है। अब इसको डिवाइड कीजिए, बताइए कितना आएगा, फाइव वन फाइव, फाइव सिक्स थर्टी, कितना आया बच्चों, सिक्सटी आया, बराबर। अब मैं यहाँ पे पुट करती हूँ थ्री हंड्रेड, देखो three hundred divided by six, तो फिर कितना आएगा, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी। तो बताइए कहाँ पर ज़्यादा आया कहाँ पर कम, तो इधर जब हमने किया तो इधर ज़्यादा आया और इधर कम आया। मतलब कहने का मतलब क्या है कि अगर हम लोग छोटे नंबर से क्या करेंगे, किसी नंबर को डिवाइड करेंगे ना, क्योंकि यहाँ पे नंबर क्या है सेम है, इधर भी एक्स है इधर भी एक्स है, ठीक है। तो अगर आप छोटे नंबर से उसको डिवाइड करोगे तब आपको ज़्यादा नंबर मिल रहा है, यानी आपको यहाँ पे ज़्यादा नंबर मिला, यहाँ पे कम मिला। तो ऐसा क्यों? क्योंकि यहाँ पे हम क्या कर रहे थे, छोटे नंबर से मल्टीप्लाई कर रहे थे और यहाँ पे हम बड़े नंबर से मल्टीप्लाई कर रहे थे। यानी कि अगर आप छोटे नंबर से उस नंबर को मल्टीप्लाई करोगे तो आपको ज़्यादा नंबर मिलेगा, यानी जो आपका आंसर आएगा वो ग्रेटर आएगा एज कंपेयर टू दिस. समझ में बात आ रही है आपको? तो बताइए इन दोनों को देख करके अभी कौन सा बड़ा है, बताइए कौन सा बड़ा है, किसमें ज़्यादा आया था, इसमें ना, यानी कि ये वाला नंबर आपका बड़ा होगा, ठीक है, मतलब ये वाला। यानी कि अगर आप कंपनी ए में इन्वेस्टमेंट करते हो ना तो ये ज़्यादा प्रॉफिटेबल होगा और ये वाला कम प्रॉफिटेबल होगा, समझे। तो चलो फिर लिखते हैं, यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा लास्ट में, आ, क्या लिखोगे, यहाँ पे आप लिखोगे कि इन्वेस्टमेंट, या फिर ऐसे लिखो रेट ऑफ रिटर्न, ठीक है, थोड़ा अच्छे से लिखते हैं, है ना। पहले हम लोग इसका रीज़न बताते हैं कि since rate of return, rate of return of company A is greater than the rate of return of company B, ठीक है, the rate of return return company B. देखो बच्चों आपको बताती हूँ यहाँ पे मैंने क्या लिखा है कि rate of return of company A is greater than the rate of return of company B, यानी कि कंपनी ए का जो रेट ऑफ रिटर्न है ना वो बड़ा है, किससे बड़ा है, तो कंपनी बी के रेट ऑफ रिटर्न से बड़ा है, बराबर। तो कौन सा ज़्यादा प्रॉफिटेबल होगा, जिसका रेट ऑफ रिटर्न ज़्यादा वही होगा ज़्यादा प्रॉफिटेबल। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं कि देयरफॉर, क्वेश्चन कैसे पूछा था कि which investment out of the following is more profitable, तो यहाँ पे आप क्या लिखोगे कि company A, investment in company A, ऐसे लिखिए, ठीक है, investment in company A, A is more profitable, ठीक है, company A is more profitable. अगर आप कंपनी ए में क्या करोगे, इन्वेस्टमेंट करोगे, तो यहीं से आपको ज़्यादा प्रॉफिट मिलेगा, ठीक है। समझ में बात आई आपको? तो ये क्वेश्चन समझाना अच्छे से, अगर आप इसको ध्यान से समझेंगे ना पक्का समझेगा, ठीक है। चलो तो यहाँ पे फाइनली आपका जो practice set, अ, 4.3 है ना बच्चों, ये कंप्लीट हो गया। इसको मैं मिटा देती हूँ, ठीक है। तो आप लोग इसको अच्छे से प्रैक्टिस कीजिएगा। बाकी तो 4.2, 4.1 मैंने करवाया ही है, अभी इसके आगे है आपका practice set 4.4, तो उसको हम लोग सॉल्व करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताना, और अगर अच्छा लगे तो लाइक भी करना, ठीक है। और आप हमारे Telegram चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि वहाँ पे आपको ये जो, अ, मैंने बोर्ड पे, अ, ये सॉल्यूशंस लिखे इसका पीडीएफ फाइल आपको Telegram चैनल में मिल जाएगा, ठीक है। और अगर आप लोग चाहें तो मुझे Instagram पे फॉलो कर सकते हैं, ठीक है बच्चों। तो चलिए फिर चलते हैं, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, ओके। चलो गुड बाय एवरीवन।